दोस्तो फाइनली यहाँ पर Saumir 10 and 10 Pro दोनोई स्मार्टफुन इसी महीने चाइना के अंदर लॉंच होने वाला है और Saumir ने ओफिसली कनफर्म किया था कि आपको दोनोई स्मार्टफुन इंडिया के अंदर देखने को मिलने वाला है इसली दोस्तो Saumir का जो फ्लेक्सिप सिरीज है वो इंडिया के अंदर देखने को नहीं मिलता है बट यहाँ पर 2020 में आपको फ्लेक्सिप सिरीज भी Saumir की तरफ से देखने को मिलेगा दोस्तों यहाँ पर Saumir ने कुछ ओफिसली इस स्मार्टफुन के बारे में स्पेसिफिकेशन को भी कनफर्म किया है जैसे कि यहाँ पर आपको स्नैप ट्रेगन के 865 का पावरफुल प्रोसेसर देखने को मिलने वाला इसी स्मार्टफुन के अंदर और उसके साथ ही यहाँ पर आपको LPDDR5 RAM भी देखने को मिलेगा जो कि दोस्तों वर्ल का पहला इसा स्मार्टफुन होगा जिसमें कि आपको यह RAM देखने को मिलने वाला है और उसके साथ ही अगर बात करें दोस्तों यहाँ पर आपको एक पंच और पैनल देखने को मिलेगा जो की एक कर्व करते हैं तो दोस्तों स्वास्ट करतें दोस्तों स्मार्टफुन की बिलड़ डिजइनिंग से दोस्तों सौन का जो यह पर आपको एक बहुत बैसी ग्रेडियन डिजाइन देखने को मिलता है और इवरी येशरelas को इसस्मार्टफुन में बहुत ही बैस्ति पैस्टों आप तो यहाँ पर इस smartphone का already front side और back side दोनों ही leak हो चुका है जिससे कि दोस्ते यह confirm हो जाता है कि आपको इस smartphone में glass back का design देखनी को मिलने वाला है जो कि आने वाला glossy gradient finish के साथ और उसके साथ ही दोस्तों back side में ही आपको cover trailer camera का support देखनी को मिलेगा यहाँ पर आपको note 10 और note 10 pro दोनों स्मार्टफोन में 108 megapixel का camera देखनी को मिलेगा जो कि Samsung का sensor होने वाला है और उसके साथ ही यहाँ पर आपको 20 megapixel का ultra wide angle lens 12 megapixel का एक telephoto lens और 5 megapixel का depth sensor देखनी को मिल जाएगा अब वहीं बात करें दोस्तों इस smartphone की front side के बारे में तो यहाँ पर आपको 6.5 inch का full HD plus का display देखनी को मिलेगा जो कि आने वाले एक punch hole panel के साथ और उसके साथ ही दोस्तों आपको display में कोई भी flat देखनी को नहीं मिलेगा यहाँ पर आपको एक curve display देखनी को मिलने वाला है जो कि आने वाला है एक emoled panel के साथ जहाँ पर आपको in display fingerprint sensor का support सामने ही देखनी को मिल जागा अब उसके साथ ही बात करें दोस्तों स्मार्टफोन की processor के बारे में तो दोस्तों सौमी ने पहले ही confirm कर दिया था कि आपको mi note 10 line up में snapdragon के सबसे latest powerful processor देखनी को मिलेगा जो कि होने वाला snapdragon के 865 का powerful processor जो कि दोस्तों वर्ल्ड का सबसे powerful processor माना जाता है एडलोस के साथ ही यहाँ पर आपको battery के लिए हैं आपर 5250 image की powerful battery देखने को मिल जाएगी और फाइनली बात करें दोस्तों स्मार्टफोन की pricing और launch date के बारे में तो यहाँ पर आपको इस स्मार्टफोन का base variant 40-45 जार रुपे करीबन देखने को मिलने वाला है और उसके साथ ही बात करें दोस्तों स्मार्टफोन की launch date के बारे में तो दोस्तों स्मार्टफोन को फरवरी के महीने में ही चाइना के अंदर launch किया जाएगा और उसके बाद इस स्मार्टफोन को इंडिया के अंदर मार्च या अप्रील के महीने में launch किया जा सकता है तो दोस्तों यही थी स्मार्टफोन के बारे में कुछ conform, specification, pricing और launch date तो आसा करतों कि अब कोई वीडियो पसंद आई होगी अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें तो मिलते हैं अगले वीडियो में तो क्लिक कीप स्मार्टफोन के लिए एंड है वाग्रेड डियू